करम का दंड भोगना ही पड़ता है दोस्तों, हमारे जीवन में हमारे द्वारा किया गया एक एक कर्म अपना फल कुफल जरूर छोड़ता है वो अलग बात है कि कोई कर्म अपना प्रेडाम तुरंत दिखाता है और कोई कोई कर्म अपना फल देरी से देते हैं परंतु ये सत्य है कि हमें अपने कर्म का हिसाब देना ही पड़ता है दोस्तों, ये कहानी है एक सौतेले भाई की इस कहानी से हमें पता चलेगा कि हम चाहें कितने ही उचे उठ जाए लेकिन हमें जमीन से हमेसा जुड़कर रहना चाहिए जो लोग उचे उठने के बाद अपनी आउकात भूल जाते हैं जमीन से अपना रिष्टा तोड़ देते हैं बेजब गिरते हैं तो फिर जमीन से और भी जादा नीचे पहुच जाते हैं इस माया को कभी अपना समझने की भूल मत करना ये तो चंचल है आज तुमारे पास है कल आपको ठुकरा भी सकती है और किसी और के पास चली जाएगी अपना तो वही होता है जो बिना स्वार्थ आपका हित चाहता हो और मुश्किल बक्त में वही आपके काम आता है एक बार को दुनिया आपको ठुकरा भी दे लगवक साथ आठ वर्स की रही होगी तब बीमारी के चलते उसकी मा का देहान थो गया पत्नी के जाने के बाद जगनात बिलकुल अकेले पर चुकी थी उदर खेत के साथ साथ अपने बेटे की भी देख रहे उन्हें अकेले ही करनी परती थी ऐसे कब तक चलता कब तक भी इतनी जिम्मेदारियों का बोच अकेले बे अपने सर पर ढोती रहती सगे सम्मंदियों के और रिस्तेदारों के कहने पर उन्होंने अपना दूसरा बेभा कर लिया सोचा था प्रभाकर को जब मा मिल जाएगी तो उसकी देखने का अच्छे से हो सकेगी उनकी दूसरी पत्नी मालती सुभाव की बहुत अच्छी महला थी बे प्रभाकर के साथ कभी भेदभाव नहीं करती थी अपने सगे बेटे की तरह उससे प्रेम करती थी धीरे धीरे समय गुजरता गया दो बर्स बाद मालती ने एक पुत्र को जनम दिया उसका नाम रखा चेतन मालती जी चेतन और प्रभाकर को बहुत इसने से रखती थी धीरे धीरे चेतन भी बड़ा होने लगा चेतन अभी पांच बर्स का ही हुआ था कि एक सड़क दुरकटना में उनके पिता की मृत्तु हो गई प्रभाकर अब कापी समझदार हो चुका था पिता के गुजरने के बाद घर की सारी जम्मेदारियों का भूज अब प्रभाकर के कंधों पर आ गया था वो अभी पूरी तरह से प्रोड नहीं हुआ था फिर भी अपनी जम्मेदारियों को भली भाद समार रहा था अपनी माँ और छोटे भाई की देखरेक अच्छे से कर सकी इसलिए प्रभाकर ने अपनी पड़ाई बीच में ही छोड़ दी और खेती बारी मेहनत मजदूरी करके उनका पेट पालने लगा प्रभाकर ने चेतन को एक बहुती अच्छे स्कूल में पड़ने को बैठा दिया प्रभाकर दिर राद महनत मजदूरी करके चेतन की सारी इच्छाएं पूरी करता था एक पिता की तरह वो अपनी जम्मेदारियों को निभा रहा था चेतन को किसी चीज की कमी महसूस नहीं होने देता था चेतन को कभी लगा ही नहीं कि उसके पिता मर चुके है प्रभाकर की ये हारदे के इच्छा थी कि वो अपने भाई को पड़ा लिखा कर एक काम्याब इंसान बना दी उसकी कहीं अच्छी जगे नौकरी लग जाए यही सपने लेकर वो अपने भाई को पड़ाई पूरी कराता गया भाई को सफल बनाने के लिए प्रभाकर ने अपने सारे सपनों को मिटा दिया मालती जी जब भी प्रभाकर से साधी के लिए बोलती थी तो प्रभाकर कह देता, मा, पहले मैं चोटे भाई चेतन को एक काम्याब इंसान बना दू, जब वो अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा, तो मेरी चिंता कथम हो जाएगी, उसके बाद मैं अपनी साधी के बारे में सोचूँगा, अगर मैंने अभी साधी कर ली, तो मेरे पर पतनी की जिम्मेदारी बढ़ जाएगी, फिर मैं चेतन को पूरा सहयोग नहीं दे पाऊँगा, जब मेरे भाई की नोकरी लग जाएगी, तो वो अपनी ग्रहस्ती का खर्च स्वयम उठा लेगा, और मेरा भी भार कुछ हलका हो जाएगा, तब मैं अपनी भी साधी कर लूँगा, अपने चोटे भाई के प्रते प्रभाकर का ऐसा प्यार देख कर, मालती बहुत खोस होती थी, खुसी में कभी कभी उनकी आखे भर आती थी, सोचती थी कहीं ऐसा नहो कि चोटे भाई की खुसीयों के चकर में प्रभाकर खाली हाथ रह जाए, प्रभाकर अपनी गुजरता गया चेतन की प्रारिम्बिक सिक्षा पूरी हुई उसे अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए सहर में जाना था आगे की पढ़ाई का खर्ड़ मेहनत मजदूरी से तो नहीं चल सकता था इसलिए प्रभाकर ने अपना घर और खेतिक सावकार की अहां गिर्मी रख दिया उन्हीं पैसों से उसने अपने भाई को सहर के एक बड़े कॉलेज में पढ़ने को भेश दिया चेतन एक होस्टल में रहकर अपनी पढ़ाई करने लगा प्रभाकर मजदूरी करके भाई के खर्च के लिए हर महीने पैसे पहुचा दिया करता था समय के साथ सार जब चेतन की सिक्षा पूरी होई तो उसे एक बड़ी कमपनी में नौकरी मिल गई वो कमपनी में मैनेजर के पदपर काम करने लगा प्रभाकर को जब ये ख़बर मिली कि छोटा भाई चेतन एक कमपनी का मैनेजर बन गया है तो उसे बड़ी खुसी हुई आकर खुसी क्यों ना हो जिस सपने को लेकर वो इतनी बरसों से भाई को पढ़ा रहा था आज वो पूरा हो चुका था प्रभाकर की मेहनत रंग लाई खुसी में उसने पूरे गाउं में मिठाईया बटवाई मा भी बहुत खुस थी कि अब मेरा चोटा बेटा नौकरी के पैसों से पहले से रखे गिर्भी घर और जमीन को साहुकार से छोड़ा लेगा बे अब चेतन के गाउं लोटने का इंतजार करने लगे फोन पर जब कभी बात हो जाती थी तब चेतन जल्द ही गाउं लोटने की बात कहकर फोन रख देता था मित्रो इधर माँ और बड़े भाई को इंतजार करते करती 6 महीने भीट चुके थे लेकिन चेतन अभी भी गाउं नहीं लोटा था नौकरी लग जाने के बाद वो एक भी दिन गाउं नहीं आया था साहुकार का ब्याज उनके उपर चड़ता जा रहा था साहुकार नोने कई बार नोटिस विचवाया कि हमारे पैसे दे कर अपना घर और जमीन चुड़ा लो बरना हम घर और खेट पर अपना कबजा जमा लेंगे प्रभाकर के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो सावकार से अपना घर और खेट चुड़ा पाता सारे पैसे तो उसने चेतन की पढ़ाही में लगा दिये थे अब एक ही उमीद बची थी सिर्फ चेतन कि वो गाउं आकर शेट के पैसे चुका कर घर और जमीन को छुड़ा ले इंतजार करते करते एक दिन प्रभाकर ने चेतन को फोन मिलाया और का भाई तुम गाउं कब आओगे मैं और मा तुम्हारा कितना इंतजार करते है साउकार रोज जमीन पर कबजा करने का नोटिस भेजता है तुम आ जाते तो साउकार का रिड़ चुक जाता जब से तुम्हारी नोकली लगी है तब से एक बार भी तुमने अपनी सूरत हमें नहीं दिखाई है मा भी तुम्हें देखने के लिए कितनी बेचैन रहती है दरसक बंधू चेतन का जवाब सुनकर प्रभाकर एक दम से सन रह गया उसका मुँख खुला की खुला रह गया एक भी सब्त उसके मुँख से नहीं निकला दरसल चेतन ने उससे कहा था कि भाईया तुम बार बार फोन मत किया करू मेरे पास तुम से बात करने का समय नहीं है मेरी साधी इस कंपनी के मालिक की बेटी से हो गई है मैंने उसे तुम्हारे और मा के बारे में कुछ नहीं बताया है क्योंकि अगर मैं उनसे कहूंगा कि मेरी माँ और भाई गाउं में रहते हैं तो यह समझेंगे कि मैं बहुत गरीब परिवार से आता हूँ इससे मेरी इमेज पर बहुत बड़ा असर पड़ेगा आज से तुम्हारा मेरा संबन्द खतम हो गया और हाँ यह बार-बार मुझे फोन मत किया करो मित्रो चेतन की बाते प्रभाकर को ऐसे लगी जैसे किसी ने अचानक से खंजर गोप दिया हो कहने लगा चेतन यह तुम क्या कह रहे हो तुम्हें काम्याब बनाने के लिए मैंने कितनी मेहनत की है अपने सारे सपनों को दबा कर तुम्हारी काम्याबी को ही मैंने सपना बनाया था और तुमने यह बात कहते हुए एक छड़का भी समय नहीं लगाया चेतन बोला अरे भाई तुमने मेरे लिए जो किया है वो कुछ नया नहीं है सभी बाप भाई करते है रही नौकरी की बाद तो उसमें तुम्हारा कोई योगदान नहीं है नौकरी तो मुझे मेरे टैलेंट के दम पर मिली है खबरदार जो आज के बाद तुमने मुझे फोन किया तो मैं अपनी जिन्दगी से खुस हूँ और मेरे जीवन में दखल देने की कोशिस मत करना मैं तुम्हारा कोई भाई भाई नहीं हूँ तुम मेरे सौतेले भाई हूँ और मेरी कमाई की आज छोड़कर अपनी खुद की कमाई के बारे में सोचो मैं अपनी कमाई की एक फूटी कौडी भी आपको नहीं दूँगा इतना कहकर चेतन ने फोन काट दिया फोन कटते ही परभाकर की आँखे आशूं से चल चला उठी सोचने लगा जिस भाई के लिए मैंने अपनी साधी तक नहीं की उसी भाई ने एक जटके में संबंद खतम कर लिया मुझे चेतन से ऐसी उमीद नहीं थी मित्रो जब चेतन की सारी बातें परभाकर ने अपनी मा को बताई तो उसे बहुत भारी सद्मा लग सोचने लगे कि परभाकर तो मेरा सौतेला बेटा है अगर ये कुछ कहता तो ठीक भी था पर मेरे सगे बेटे नहीं मुझे भुला दिया बेटे का ये वियोहार मा से वरदास्त नहीं हुआ वो बेचारी बिना मौत ही चल वसी उसके मरने पर भी चेतर नहीं आया मानोस ने सब कुछ भुला ही दिया हो मा के जाने के बाद प्रभाकर की सारी उमीदیں नश्ट हो चुकी थी साउकार के पैसे नाला उटा पाने की बज़े से घर और जमीन पर साउकार ने अपना कबजा कर लिया था प्रभाकर को घर छोड़ कर जाना पड़ा उनके रहने का अब कहीं और ठिकाना नहीं था इसलिए वो एक अनाथ आस्रम में आकर रहने लगे मैं पूरे दिन अकेले-अकेले से रहते थे ना किसी से बोलना अच्छा लगता था ना किसी के पास बैठना मानों का इस्वर पर से विश्वास ही उठ गया हूँ भाई के दुर्भेवार ने उन्हें अंदर से जख्चोर कर रख दिया था पर कहते हैं भगवान के यहां देर है अंधेर नहीं उस आस्रम का जो मैंनेजर था वो एक नौजमान युबग था वो सारे दिन परभाकर की और देखता रहता था क्योंकि परभाकर पूरे दिन अकेले बैटकर बिचारों में खोई रहती थी मैनेजर का नाम था रोहित एक दिन रोहित परभाकर के पास आया और उनसे उनकी पूरी कहानी सुनी तो उसे भी बड़ा दुख हुआ रोहित ने कहा अंकल मैं भी बिना माबाब का हूँ क्या आज से मैं आपको पिता जी कहकर बोला सकता हूँ मैं चाहता हूँ कि आज से आप मेरे पिता जी बनकर मेरे घर पर रहे चलो मेरे घर चलो इतना कहकर रोहित प्रभाकर को आस्रम से अपने घर बुला लाता है और पिता की तरह उनका खूब ख्याल रखने लगा प्रभाकर कहने लगे बेटा तुम बहुत महान हो आज कल तो बेटे माबाप को बोश समझ कर ब्रद्दा आस्रम छोड़ जाते है और तुम एक हो जो मुझे पिता जी बनाकर अनात आस्रम से उठा कर घर में ले आए तुम जैसे बेटों की बज़े से ही आज भी प्रत्वी पर मर्यादा जीवित है मुझे तुम पर बहुत गर्भ है तब रोहित बोला पिता जी जिन बेटों के सिर पर माबाप का हाथ नहीं होता है बे बहुत अभागे होते हैं मैंने बच्पन में ही अपने माबाप को खो दिया था मैंने कभी माबाप का प्यार नहीं देखा लेकिन आपको पिता के रूप में पाकर मुझे संसार की सबसे बड़ी दौलत मिल गई है प्रभाकर उसी दिल से रोहित के घर में रहने लगे सोचने लगे है ईश्वर तुम्हारी लीला भी बड़ी बिचित्र है जो अपना था उसने पराया बना दिया और जो पराया था उसने अपना बना लिया इस प्रकार प्रभाकर को रहते रहते कई बरसे बीत गई एक दिन प्रभाकर सबजी लेने भाजार गए थी दुकान पर सबजी खरीद रहे थी तबी पीछे से एक भेकारी ने उनसे कहा हे भाई मैंने चार दिन से कुछ नहीं खाया है भगवान के लिए मुझे कुछ पैसे दे दू भेकारी की आवाज सुनकर प्रभाकर को ऐसा लगा जैसे वो आवाज उन्होंने पहले सुनी है उन्होंने पीछे लोटकर देखा तो उनके हो सोड़ गए उन्होंने देखा कि उनका ही छोटा भाई चेतन भेकारी की रूप में खड़ा है जिसकी हालत बहुत ही देनिये थी जो बहुत कमजोर हो गया था चेतन को देखकर प्रभाकर भी बड़े अच्मंजस मे पढ़ गए और प्रभाकर को देखकर वो भेकारी भी एक दम से सकपका गया सामने अपने बड़े भाई प्रभाकर को देखकर उसका सर नीचे जुकिया उसकी आँखों से आशों का सैलाब चल पड़ा उसके मुँझे कोई सब्द नहीं निकला वो अपने भाई को एक टक देखता ही जा रहा था प्रभाकर ने पूछा चेतन तुम्हारी ये हालत कैसे हुई चेतन ने कहा भीया ये सम मेरे करमों का फल है मैंने आपके साथ बहुत बुरा किया और तो और मैंने अपनी सगी माका भी नहीं हुआ उसी पाप की मुझे इश्वर ने सजा दी है इतना कहते कहते चेतन बेहोस हो जाता है भाई को बेहोस देखकर प्रभाकर घबरा जाते है उन्होंने तुरंथ फोन करके अपने बेटी रोहित को बुलाया और चेतन को फौरन अस्पिताल में भरती करा दिया डाक्टर ने कहा घबराने की कोई बात नहीं है कई दिन से इसने खाना नहीं खाया है खाना ना मिलने की बजह से इसकी हालत ठीक नहीं है लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है जल्द ही ये ठीक हो जाएगा रोहित ने कहा पिता जी आप तब तक घर जाईए इनके पास मैं बना रहूँगा होस आने पर मैं आपको बुला लूँगा प्रभा करने कहा नहीं बीटी इनके होस आने तक मैं यही रहूँगा बेहोसी के हालत में जो पड़ा है वो मेरा छोता भाई चेतन है ये सुनकर रोहित भी चौक जाता है थोड़ी देर बार जब चेतन को होस आया तो उसने अपने भाई को पास में बुलाया और उनके चरणों में लिपट कर रोने लगा वो बार बार उनसे अपने किये की छमा मांगने लगा प्रभा करने पूछा भाई आप तो बहुत बड़े आदमी बन गए थी फिर आपकी ये हालत कैसे हो गए तब चेतन ने बताया कि है भाई मेरी बहु और बेटों ने सारी दौलत अपने नाम करा ली और मुझे धक्का मार कर घर से निकाल दिया ये मेरे कर्मों की सजा है जो आज मैं दरदर भीक मांगता फिर रहा हूँ सच है इस्वर की लाठी जब पढ़ती है तो किसी को सुनाई नहीं देती लेकिन पीडा बहुत पहुँचाती है प्रभाकर ने उसे धहरी बनाया और का भाई तुम चिंता ना करो तुम्हारे बेटे ने तुम्हें घर से निकाल दिया लेकिन मेरा बेटा तुम्हें अपना लेगा इतना कहकर उन्होंने अपने भाई को सीने से लगा लिया रोहित खड़ा खड़ा देख रहा था उसकी भी आँखे नम हो गए रोहित अपने पिता के भाई चेतन को अपने घर बोला कर ले किया और अपने सगे चाचा की तरह उनकी भी देखवाल करने लगा करम का दंड जरूर मिलता है भले उसमें देर कितनी ही हो जाए दोस्तों ये कहानी हमें ये बताती है कि हमें किसी के साथ धोका नहीं करना चाहिए दौलत से आप चाहें कितने ही बढ़ जाओ होगी उमीद करता हूँ दोस्तों ये कहानी जरूर पसंद आई होगी तो चलिए अपनी कीमती राय कमेंट में दीचिए और मिलते हैं आप से एक और अगली वीडियो में नई चर्चा के साथ आप सभी का बहुत भुत धन्यवाद जैस्री कृष्णा